तो दोस्तों हम लोग एक farm पे हैं जो कि विहार के वैसाली जीला में है और यहां पे आप देख सकते हैं पीछे white white कलर की गायें काफी शौकीन आदमी के farm पे हूँ ऐसा हम लोग बोल सकते हैं काम भी काफी अच्छा structure के साथ बनाया गया है और हर एक बच्चे का record है यहां पर जो भी बच्चडी देख रहे हैं जो भी गाया देख रहे हैं क्यूंकि इन्होंने सभी गाया बच्चडी पंजाब से खरीदी है और अभी तक इंशेंशन इसलिए नहीं किया क्यूंकि इनको सेक सीमें डबलो डबलो एस का नहीं मिल रहा था जो कि हम लोगों के थुरू यानि BDFA के थुरू से इन्होंने लगभग धायलक का सीमें उन्होंने मंगवा है तो आईए इनके ओनर से मिलवा कर पूरी जानकारी देता हूं उसे पहले कहूंगा अगर हमारे चैनल पर पहली जो है पंजाब से घडी गई है आपने जितनी यहां पर दो गया हम लोग मिल्किंग पे देख पा रहा है है यह आपने पंजाब से खरीद यह नों गाय जो यहां पर एक गए बड़ी गया यहां पर है और अर बाकि जो भी बच्चडी देख रहे हैं हम लगभग 10-12 तीन औ व्यूमर से आपने खरीदा कैसे खरीदा उसके बारे में पूरा निटेल होता यह थी मंथ के थे तब हमने फर्चेस किया था ठीक है और यह दो मिल्किंग काउज है 45 लिटर मिल्किंग कर रही है और यह जो वाइट ऑली जो आपको गया दिख रही है इस टौकी ए दिख रही ह आप देखवाल की है अब देखी रहा है अभी लगभग यह तेरह महीने की होगी है इसको एक प्राइब अभी नहीं किया अब तक नहीं मैं वेट कर रहा था WWS का सेक्षट सीमेन का और आज मैं अजाजी से लग भगाद धाई लाख रुपे का WWS का सीमेन परचेज किये जो बिहार सरकार 20 सालों में नहीं हम लोग के लिए कर पाया वो बीडिये फे ने एक महीने में कर दिये थैंक यू सर तो दोस्तों वीड वाला सीमेन पहुंचा कर देंगे उसके लिए हमारा हर जीले में गाड़ी स्टार्ट करना है किस दिन गाड़ी सीमेन की पहुंच रही है यहाँ पर आप जो इसक्रीन पर देख पा रहे हैं इसको स्क्रीन शॉट मार कर आप सेव कर लें ताका आपके एरिया में हमारी गाड कर लें अपना ओडर लगा लें जब भी गाड़ी जाए आपको हम लोग सुविधा में सीमेन देंगे लीटर वाइस प्राइज डिपेंड करेगा आप बुक करवाएंगे तो आपको सेलेंडर भी दे दिया जाएगा ये सुविधा हर महीने हर तारीक को जो तारीक हमने डेट बताई है आप इसको फोटो में सेव कर लें जो फोटो इमेज देख रहे हैं स्क्रिंशॉड मारके सेव कर लें आपको कभी भी मिल जाएगा अब बात आती है कि भाई बिहार के बाहर वालों के लिए आप क्या कर रहा है तो मैं बताना चाहूँगा किसी भाई को चाहिए हम लोगों से सीमेन कंटेनर तो ये दो चीज हम लोग बाहर भी पहुंचा सकते हैं दे सकते हैं उसके लिए आपको कुछ करना नहीं है ये नंबर पर फोन करना है चाहे हो आप किसी दूसरे राज्य से हो सीमेन का क्वांटिटी अगर ऐसा रहेगा कि लड़का पहुंचा कर आपके पास आ जाए उसका खर्चा मैंटेन हो जाए उतने में तो हम लोग कोई भी राज्य में पहुंचाने के लिए तयार हैं आप अपना ओर लगा सकते हैं दूसरा अब यह बात आती है कि मेंबर सीब 20 धिनी नहीं dei सकते हैंगा तो उनसे आप offline में बनकर आप सीमें ले सकते हैं मेंबर बनना अनिवार है इन इंपोर्टेंट है बिना मेंबर को हम लोग यह सुईधाय नहीं दे सकेंगे हम लोगों का परियास यही है कि हम किसानों को हर वो चीज उपलब्ध कराया जाए जो हमारे बिहार के अंदर उपलब्धता की कमी के वजह से हम किसान आगे नहीं बड़ पा रहे हैं चाहे हो का सीमें ईया वर्डवाये साहर का हो आपका डिमांड था कि वर्ड़ वाइट शायर का ही सीमें चेहिए उसमें अब ही सैक्सेट सीमें港ी अपन जो भी बछडी गाये को अपने एक साल बच्चा दे कर हो गया और अब बारे वैट टरहिए tekrar वहों और वेट कर रहे They सबसे अच्छी फारा में वहां से मिने गाय परचेश किये सब रिकॉर्डेड है यह कितना कुछ एक प्राइज बताएंगे सर कितने में कौन सी गया है इसमें 3 लाक की कम की नहीं है तीन लाक से कम की कोई गया नहीं है और यह बच्डी जो तीन महने की बच्डी आपने खरीद यह तीन बच्डी जो भी आपकी तीन बच्डी अचा सभी के सभी वाइट में ज्यादा देखने मिल रहा है इसकी क्या कारण है वाइट गया है इसके हमारे बिहार के अंदर बहुत चारी सारी चीज़े समस्या है जैसे अगर हम लोग बात करें सीमें का तो सीमें तो हम इसका कुछ देखिए अच्छा कुछ फीड अगर आता है तो आपको में बताईए ठीक है और हम हडे चारा में सुपर नेपीर लगा रखे हैं दो एकर में ठीक है और अभी सेले जिस वार बहनवाएंगे हम लोग मक्य लगवाएंगे अभी नेक्स्ट क्या प्लान है सर नेक मतलब फीचर में और बढ़ाने का परयास है अभी सिर्फ बच्षडी देख रहा है हम लोग नौ बच्षडी है मातर दो गाय मिल्किंग में हो भी लास्ट टैम पर चल रही है तो ऐसे फार्म को मैनेज करना तो काफी मुश्किल हो रहा है हम ब्रीड पे काम करना चाह रहे है और सब गया ही रखना है तो उसके लिए फ्यूचर में हराचारा बहुत जरूरी है साइलेज बहुत इंपोर्टेंट है इसके लिए अच्छा एक बैलेंस फीड होना जरूरी है तो इसका कैसे देख रहा है अब कैसे मैनेज करिएगा इसके लिए हम अभी लगा रहे हैं दे इतने में तो सभी घॉये दैखे आपने इसके, दूसरा फोर्बाइब बनाना हां, जानसार बनेगा अभी और हार से jobbar समस्या सब से ज्यादा अच मिला सबसे ज्यादा की सभसे ज्यादा दिक्कत होती है सीमेन का आप लोगे ने कर दिया सीमेन के भी बहुत दिक्कत थी यहां पर डबलु डबलु एसके बाद यहां पर बेटनरी डॉक्टर जह हो एव लेवल जल्दी नहीं होते हैं यह से बहुत बड़ी समझते हैं बेटनरी का भी प्रॉब्लम आया आप लोगों को किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं और सब चल रहा है वाकी फीचर में आगे गाय बढ़ाने की चाहत है और इन सब को आगे करने की जरूवत है तो हम लोगों ने आपको बहुत सारे सीमेन दिये श्ट्रॉव दिये सैक सीमेन भी दिया नॉर्मल सीमेन भी दिया किसमें क्या लगाने का सारे में लगाएंगे इसलिए के डव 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 यसका अच्छी है अच्छी है इसलिए एक साल से यह गया को लाके रखा है कि तो बार-बार हीट में आती हो अब तक यह नहीं किया अपने नहीं हो दो यह करने का वज़़े या शौक पुरा करना है दोनों होगा अभी तो शौक ही चल रहा है कमर्सियल भी इसको बनाएंगे जब 200 निमाल हो जाएगा अपने पस और बीडियेफे से हमारे बीडियेफे से क्या-क्या चाहते हैं कि यह तो है कि फीड की जो अच्छी कोई ब्रांड हो कंपनी यह फिर हम लोग अपना मैनुफेक्ट्चर करें जो भी अच्छी सी फीड की विवस्था की जाए भीहार में ओके और सीमें की हो गई है कि छोटी-छोटी समस्याओं से किसान जूज रहे हैं उसको तुरा सा ध्यान में रखते हुए वीडियो के वीडियेफे को आगे बढ़ने के जरूरत है ओके बहुत अच्छा लगा सर आप से मिलके थैंक्यों तो दोस्तों लगभक सारी जानकारी इस फार्म के बारे में हमन दोनियों को सीमेन इसलिए नहीं लगाया क्योंकि WWS का जो बुल चाहिए था इनको सेक सीमेन में वह इनके पास उपलब्ध उस टेम से नहीं हो रहा था फिर लगभग दो दिन पहले इनका सीमेन आ चुका है तो नेक्स्ट आगे फ्यूचर में इनका सभी सीमेन लगा जाए वीडियो बढ़िया लगा हो तो लाइक शर जरू करते हैं थैंक्स पर वाचेंगे